तो हिमाचल प्रदेश में Staff nurse recruitment हमें देखने को मिल रही है। तो हम यहाँ पे पूरी जानकारी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप ये जानिए कि आप फॉर्म्स वगैरह कब से फिलअप कर सकते हो इसके लिए। तो 10 अप्रैल 2021 से स्टार्टिंग होगी और लास्ट डेट क्या रहेगी इसको ध्यान से देखिए। एक मिनट भी आप लेट होंगे तो आप इसके लिए फॉर्म वगैरह फिलअप नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों 9 मई 2021 रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट से पहले पहले आपकी कंप्लीशन हो जानी चाहिए इस फॉर्म को फिलअप करने की। ये फॉर्म आपको एच पी एस एस सी यानी कि H P S S B dot H P dot G O V dot in पर जाके फिलअप करना पड़ेगा। तो अब हम पूरी जानकारी अच्छे से देखने वाले हैं बहुत ही कम समय में। लेकिन आपको बता दूं, स्टाफ नर्स के लिए कोर्स जो है हमने लॉन्च कर दिया है। जैसे ही रिक्रूटमेंट हमें देखने को मिली है, इसमें फुल पैकेज आपको मिलेगा। 120 क्वेश्चंस बनेंगे दोस्तों जो नर्सिंग है उससे रिलेटेड, और बाकी 50 क्वेश्चंस बनेंगे जीके, हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग वगैरह वगैरह। तो 120 क्वेश्चंस जो आएंगे नर्सिंग से रिलेटेड, ये तो आप आसानी से कर लोगे, यहाँ पे कोई आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन हमारा मेन यहाँ पे फोकस रहेगा अदर 50 क्वेश्चंस जो होते हैं। यहाँ पे जिसने अच्छा स्कोर कर लिया उसकी सिलेक्शन पक्की। तो पूरा फुल पैकेज आपको मिलेगा, नर्सिंग भी मिलेगा मटेरियल, और साथ में अदर 50 क्वेश्चंस जो बनेंगे उसके अकॉर्डिंग भी मटेरियल मिलेगा, पैकेज मिलेगा। तो ज़रूर व्हाट्सएप कर लेना, आपके सामने व्हाट्सएप नंबर है। अगर फ्री स्टडी मटेरियल वगैरह चाहिए हो तो वो भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं। लेकिन जो पेड पैकेज होगा ये दोस्तों रिलायबल होगा, इसके ऊपर आप आसानी से रिलाई कर सकते हैं ताकि आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाए। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों 90 हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। सैलरी जो है दोस्तों आपको 10,300 से लेकर के 34,800 के बीच में, और 3,200 ग्रेड पे। साथ में दोस्तों कंसोलिडेटेड कॉन्ट्रैक्चुअल एमोल्यूमेंट्स जो हैं 13,500 पर मंथ। तो इसको बोलते हैं हम स्टार्टिंग, तो ये स्टार्टिंग सैलरी रहेगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की जब हम बात करेंगे तो टेन प्लस टू आपके होने चाहिए और साइंस बैकग्राउंड से आप होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या फिर जो भी है। अब यहाँ पे आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए जे एन एम का या फिर बी एस सी नर्सिंग होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूशन से। अब यहाँ पे एक बात आपको ध्यान से देखनी है, ऐसा नहीं कि आप आउट ऑफ हिमाचली हो तो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आपके पास बोनाफाइड होना चाहिए हिमाचल का। अगर बोनाफाइड नहीं है, आप पंजाब से हो, हरियाणा से हो, यूपी से हो, अदर किसी भी स्टेट से हो, तो दोस्तों आपने टेन प्लस टू जो है हिमाचल से की होनी चाहिए। तो ये कंडीशंस ध्यान से आपको देखनी होती हैं।
आइए अब बात कर लेते हैं सिलेबस की, यानी कि क्वेश्चन पेपर कैसा आपको देखने को मिलेगा। जो फील्ड या सब्जेक्ट है आपका, जैसे नर्सिंग, तो उससे रिलेटेड दोस्तों आपको 120 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और अदर 50 क्वेश्चंस जो होंगे इसमें क्या क्या होगा, जीके होगा, एचपीजीके होगा, करंट अफेयर्स होंगे, लॉजिक होगा, सोशल साइंस होगी, इंग्लिश, हिंदी। तो कुल मिला के 170 क्वेश्चंस आएंगे, पिचासी मार्क्स होंगे, यानी कि एक क्वेश्चन का आधा मार्क। तो इसके लिए कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है, जैसे ही रिक्रूटमेंट आई है, जैसे कि हम बता चुके हैं, तो आप ज़रूर ज्वाइन करिएगा जैसे ही इस फॉर्म को आप फिल कर दो, ताकि आपको यहाँ पे सरकारी नौकरी प्राप्त हो। पिचासी क्वेश्चंस तो यानी कि पिचासी मार्क्स जो हैं ये क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आपको मिल जाएंगे, लेकिन अदर फिफ्टीन मार्क्स जो हैं ये कैसे मिलेंगे, तो टू एंड हाफ मार्क्स आपको अकॉर्डिंग टू योर परसेंटेज. उसके बाद अगर आप बैकवर्ड एरिया या पंचायत से हैं एक मार्क, लैंडलेस हैं तो एक मार्क, नॉन एम्प्लॉयमेंट हैं या फिर आपके पास ये सर्टिफिकेट है तो एक मार्क, अगर आप डिसेबल्ड हो तो एक मार्क यहाँ पे, NCC, Bharat scout and guide, NSS अगर ये आपने ज्वाइन किया हुआ है तो एक मार्क, बीपीएल फैमिली है तो दो मार्क्स। महिलाओं के लिए अगर विडो है, डाइवोर्स्ड है, डेस्टिट्यूट है, सिंगल वुमेन है एक मार्क, सिंगल डॉटर या फिर कोई ऑर्फन है एक मार्क, ट्रेनिंग करी हुई है आपने छः मंथ या इससे ज़्यादा, ये जो नर्सिंग है तो एक मार्क। अगर एक्सपीरियंस आपके पास है, अगर पाँच साल का एक्सपीरियंस आपके पास है तो ढाई मार्क आपको लगेंगे। अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हो, किसी में आपका डाउट हो किसी फैक्ट में, तो व्हाट्सएप ज़रूर कर लेना और क्रैश कोर्स की डिटेल भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपको इन फ्यूचर भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहें। जय हिंद, जय हिमाचल।